हेलो दोस्तों, मैं डॉली अपने YouTube चैनल natural beauty में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको dahilia plant की पूरी जानकारी दूंगी। मैं आपको बताऊंगी कि आपको इस प्लांट से ज़्यादा और अच्छे फूल लेने के लिए इसकी देखरेख कैसे करनी चाहिए। ये देखिए दोस्तों, मेरा ये प्लांट पूरा फूलों से भरा है और इसमें लगातार फूल खिलते जा रहे हैं। डहेलिया एक मैक्सिकन फ्लावर है। इसके फूल बहुत बड़े और खूबसूरत होते हैं। ये कई रंगों में पाए जाते हैं। डबल शेड्स वाले फूल तो देखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। देखिए, मेरे पास भी इसके डबल शेड्स वाले दो तीन प्लांट हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं dahilia plant को लगाया कैसे जाए। dahilia plant को तीन तरीके से लगाया जाता है। पहला बीज से, दूसरा बल्ब से और तीसरा कटिंग से। dahilia plant के बीज नर्सरी में या ऑनलाइन बड़ी आसानी से मिल जाते हैं, जहां से आप इन्हें ले सकते हैं। इनको आप सीड से सितंबर से लेके अक्टूबर तक लगा सकते हैं। चार से पाँच दिन में इनमें स्प्राउटिंग शुरू हो जाती है। पंद्रह दिन में इनमें से पत्तियां भी आने लग जाती है। जब सीडलिंग एक मंथ की हो जाए तो आप इन्हें गमले में लगा दीजिए। अगर आप इन्हें बल्ब से लगाते हैं तो आप इन्हें सितंबर से लेके अक्टूबर तक गमले या ज़मीन में लगा दीजिए। अगर आप प्लांट नर्सरी से ला रहे हैं तो अच्छे से देखकर एक हेल्दी प्लांट ही लाएं। दोस्तों, कटिंग से लगाने के लिए हमें एक अच्छा और हेल्दी प्लांट चाहिए जिससे हम कटिंग ले सकें। हम जो प्लांट नर्सरी से लाते हैं, नर्सरी वाले उन्हें कटिंग से ही तैयार करते हैं। कटिंग से ग्रो किए गए प्लांट में फूल ज़्यादा अच्छे से आते हैं। आप भी इसे कटिंग से अक्टूबर से लेके नवंबर तक लगा सकते हैं, जिसमें दो तीन महीने में इसमें अच्छे फूल आने शुरू हो जाएंगे। इसके लिए हम इसकी तीन से चार इंच तक की कटिंग लेकर उसे सैंड में लगा देंगे। एक हफ्ते बाद इसमें रूटिंग शुरू हो जाती है। पंद्रह दिन बाद आप इसे गमले में रिपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों देखिए, मैंने भी कुछ dahlia plants की कटिंग अपने इस गमले में लगाई है। दोस्तों, दूसरी इम्पोर्टेंट चीज़ है कि हम dahilia plant के लिए पॉटिंग सॉइल कैसी बनाएं। इसके लिए हम एक अच्छी वेल ड्रेन पॉटिंग सॉइल बनाएंगे, जिसमें हम forty percent garden soil, twenty percent sand, thirty percent compost, ten percent rice husk, एक मुट्ठी नीम खली और एक चम्मच लकड़ी की राख, इन सबको हम अच्छे से मिलाकर एक अच्छा पॉटिंग मिक्स तैयार कर लेंगे। फिर आठ से दस इंच का एक पॉट ले लेंगे, जिसमें हम दो तीन होल करके उसमें पत्थर या दिए के टुकड़े रखकर अपने पॉटिंग मिक्स को उस पॉट में भरकर अपने प्लांट को उसमें लगा देंगे।
पानी की बात करें तो हमें इसमें ओवर वाटरिंग बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। पानी डालने से पहले गमले की मिट्टी को चेक कर लेना चाहिए। अगर मिट्टी एक से डेढ़ इंच तक सूखी हो तभी पानी देना चाहिए। Dahlia plant एक सन लविंग प्लांट है, इसलिए इसे आप जब भी लगाएं तो ये ज़रूर ध्यान रखें कि जहां आपने अपने प्लांट को लगाया है वहां इसे छः से सात घंटे की अच्छी धूप मिल सके। इसे ऐसी जगह पर कभी नहीं लगाना चाहिए जहां धूप ना आती हो। फर्टिलाइज़र में आप इसे फूल खिलने से पहले जब प्लांट में बड्स बन रहे हों, एक मुट्ठी पत्तियों से बनी खाद इसकी मिट्टी में दे दीजिए। इसमें हमें हर पंद्रह दिन में एक बार लिक्विड फर्टिलाइज़र ज़रूर देना चाहिए। Dahlia plant की अच्छी ग्रोथ के लिए हमें अपने dahlia plant के गमले की एक से डेढ़ इंच तक की मिट्टी की हर पंद्रह दिन में गुड़ाई ज़रूर करनी चाहिए। हमें अपने प्लांट को कीड़े मकोड़ों से बचाने के लिए अपने प्लांट में हर पंद्रह दिन में एक बार नीम ऑयल को पानी में मिलाकर अपने प्लांट में अच्छे से स्प्रे ज़रूर करना चाहिए। हमारे प्लांट में जो भी फ्लावर्स खिलने के बाद स्पेंट हो जाते हैं उन्हें कट करके हमें हटा देना चाहिए। इससे उसमें जो दूसरे फ्लावर्स खिल रहे हैं उन्हें एनर्जी मिलती है और वो अच्छे से ब्लूम करते हैं। इसके अलावा हमें अपने प्लांट से जो भी ख़राब पत्तियां हैं उन्हें भी हटा देना चाहिए। तो दोस्तों, आप भी अपने dahlia plant की इस तरह से देखभाल करेंगे तो आप भी अपने प्लांट से अच्छे और ज़्यादा फूल ले सकेंगे। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।